एक निर्माणाधीन मस्जिद की दीवार को गिराने का बहाना लेकर अखिलेश यादव ने दुर्गा शक्ति नागपाल का पहले तबादला करवाया और फिर सस्पेंड कर दिया गया। बताया जाता है कि एमएलसी नरेंद्र भाटी के कहने पर अखिलेश यादव ने चंद घंटों में दुर्गा शक्ति नागपाल का तबादला कर दिया था। लेकिन सस्पेंड करने की असल वजह यह नहीं बताई जाती, इसकी वजह बताई जाती है खनन माफियाओं पर ताबड़तोड़ एक्शन। खनन को खत्म करने का पूरा श्रेय दुर्गा शक्ति नागपाल को जाता है। लेकिन ये आईएएस एक बार फिर सुर्खियों में है क्योंकि सीएम योगी आदित्यनाथ ने बांदा जिले की डीएम पद पर इन्हें नियुक्ति दे दी है। क्या है दुर्गा शक्ति नागपाल का पूरा जीवन परिचय, बताऊंगा आपको इस रिपोर्ट में। नमस्कार, NMF news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. देश की महिला आईपीएस और आईएएस अफसरों की जाबाजी के किस्से कम नहीं हैं और वक्त वक्त पर सुनाई भी देते रहते हैं। कोई अपनी बहादुरी के लिए जानी जाती है तो कोई ईमानदारी के लिए। किसी महिला ने अफसर बनने के लिए विपरीत हालातों का सामना किया तो किसी ने प्रशासनिक सेवा में आने के बाद समाज के विकास और सुधार के लिए दमदार एक्शन लिए। कई दमदार महिला अफसरों की कहानी हर लड़की को प्रेरित करती है, आगे बढ़ने, सपने देखने और लक्ष्य को पूरा करने के लिए कोशिश करते रहने के लिए उत्साहित करती हैं। ऐसी ही एक महिला अफसर हैं जिनका नाम किसी पहचान का मोहताज नहीं। यह महिला अफसर अक्सर ही चर्चा में रहती हैं, कभी अपने निजी जीवन को लेकर तो कभी अपनी कार्यशैली को लेकर। इस महिला अधिकारी का नाम है IAS Durga Shakti Nagpal. अपने नाम की तरह ही दुर्गा शक्ति नागपाल एक ऐसी महिला शक्ति हैं जो महिलाओं के लिए आदर्श हैं। इस कड़ी में सबसे पहले मैं आपको बताता हूं ये अफसर सबसे पहले सुर्खियों में क्यों आई थी। बांदा जिले की डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनी दुर्गा की नियुक्ति साल 2012-2013 में ग्रेटर नोएडा में हुई थी। यहां उन्हें एसडीएम पद पर तैनात किया गया था। उस वक्त यहां खनन माफियाओं का काफी बोलबाला हुआ करता था, खुलेआम खनन किया जाता था। लेकिन दुर्गा शक्ति नागपाल की कार्रवाई भी उतनी ही जबरदस्त थी। उस वक्त नागपाल ने 24 डंपर और 300 ट्रालियों को सीज किया था। उस खनन माफियाओं की कमर तोड़कर रख दी थी, जिससे उस वक्त के एमएलसी नरेंद्र भाटी और उनके भाई कैलाश भाटी बौखला गए थे। माफिया और आईएएस का विवाद तत्कालीन मुख्यमंत्री के पास पहुंच गया। अखिलेश यादव ने भी अपना हंटर निकाला और दुर्गा शक्ति का पहले तबादला किया और फिर उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। यह मामला तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के पास भी पहुंचा था।
आईएएस एसोसिएशन ने भी इस मामले में दखल दिया। उस वक्त केंद्र सरकार के कई मंत्रियों ने अखिलेश यादव की कार्रवाई को गलत बताया था, लेकिन अखिलेश यादव अपने फैसले पर अड़े रहे और अपने फैसले को सही ठहराते रहे, जबकि मामले की जांच अखिलेश के दावों के बिल्कुल उलट सामने आई। रिपोर्ट में कहा गया कि मस्जिद की दीवार दुर्गा शक्ति ने नहीं गिराई थी, बल्कि ये काम गांव वालों ने ही किया था। उसी वक्त एक वीडियो भी सामने आया था जिसमें यूपी के एग्रो चेयरमैन नरेंद्र भाटी दावा कर रहे थे कि उन्होंने 41 मिनट के भीतर नागपाल को सस्पेंड करवा दिया। भाटी ने ये सभी बातें गांव वालों को संबोधित करते हुए कही थी। भाटी ने आगे कहा, मैंने माननीय मुलायम सिंह जी से बात की 10:30 बजे, माननीय अखिलेश जी से बात की 11:11 पर एसडीएम का सस्पेंशन ऑर्डर कलेक्टर के यहां रिसीव हो गया। ये है लोकतंत्र की ताकत। मैं यही आप लोगों को बताने आया हूं कि जिस औरत ने इतनी बेहूदगी दिखाई वो उस डंडे को 40 मिनट नहीं झेल पाई। सिर्फ 41 मिनट में सस्पेंशन का ऑर्डर लखनऊ से निर्णय होकर यहां तामील हो गया। लेकिन सस्पेंड की सच्चाई तब बाहर आ गई जब मामले को कोर्ट में चुनौती दी गई और जस्टिस अशोक पाल सिंह की बेंच ने कहा, अभिलेखों से हमें ऐसा लगता है कि दुर्गा शक्ति ने बहादुरी के साथ अपने कर्तव्यों का निर्वहन किया और विशेष दस्ता बनाकर 24 डंपर सीज करते हुए नोएडा में अवैध खनन पर रोक लगाई। अभी एक और किस्सा बाकी है, वो भी सुनिए। दुर्गा शक्ति नागपाल सस्पेंशन मामले में तक के एक news चैनल ने कैलाश भाटी का एक स्टिंग ऑपरेशन किया था। उस स्टिंग में कैलाश भाटी ने क्या कहा था वो भी सुनिए। दुर्गा शक्ति नागपाल अवैध कार्यों में आड़े आ रही थी, वो माफियाओं के ट्रक और गाड़ियों को निकलने नहीं दे रही थी। इसके अलावा दुर्गा शक्ति नागपाल किसी की सुनती नहीं थी, उनकी वजह से अवैध कार्यों और घोटालों में रुकावट आ रही थी, जिसकी वजह से उनको सस्पेंड करवाना पड़ा। हालांकि इस स्टिंग के बाद वो अपनी बात से पलट गए और कहते हुए नजर आए थे कि मैंने लोगों से जो सुना वही कैमरे के सामने कहा, मैं पार्टी का कोई अंदर का सदस्य नहीं हूं और मैं नहीं जानता कि पार्टी के अंदर खाने क्या चल रहा है। उनके चेहरे की हवाएं उड़ी हुई थी। कैलाश भाटी के स्टिंग ने अखिलेश सरकार की बखिया उधेड़ कर रख दी और नागपाल की ईमानदारी को सबके सामने रख दिया था। हालांकि उसके बाद दुर्गा शक्ति नागपाल को 28 जुलाई 2013 को निलंबित किया गया था और 26 सितंबर 2013 को बहाल भी कर दिया गया था। खनन की कमर तोड़ने के काम में दुर्गा शक्ति नागपाल ने 15 लोगों को गिरफ्तार किया था और साथ ही 24 डंफर और 300 ट्रालियां भी जब्त की थी। अब आपको बताता हूं कि दुर्गा नागपाल का जीवन परिचय, उनका जीवन कैसा रहा।
DurgaShaktiNagpal UP cadre की आईएएस अफसर हैं। यूपीएससी में परीक्षा पास करने के बाद पंजाब कैडर में उनकी पहली नियुक्ति हुई। ड्यूटी के 1.5 साल के अंदर ही उन्होंने एक भूमि घोटाले का खुलासा किया। ग्रेटर नोएडा में रेत माफिया के खिलाफ एक्शन लिया। उनके पति भी एक प्रशासनिक अधिकारी हैं। दुर्गा शक्ति नागपाल का जन्म 25 जून 1985 को छत्तीसगढ़ के रायपुर में हुआ था। उनके पिता भारतीय सांख्यिकी सेवा अधिकारी थे। उनके दादा एक पुलिस अधिकारी थे, जिनकी दिल्ली के सदर बाजार में 1954 में देश सेवा के दौरान हत्या कर दी गई थी। उनके पति भी एक आईएएस अफसर हैं और फिलहाल वो सस्पेंड चल रहे हैं। अपनी ईमानदारी और जाबाजी के दम पर अखिलेश सरकार की जड़ों को हिलाने वाली और सरकार के चेहरों को बेनकाब करने वाली दुर्गा शक्ति नागपाल के डीएम बनने पर आप क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार।